लोग सबच चुनाओं से पहले विपक्ष की बेचैनी बढ़ गई है विपक्षी नेता आएक के कर फस्ते जा रहे हैं राहूल गांदी होया अरविंद केजरवाल सब मोदी से मुकाबला करने के लिए जोर लगा रहे हैं लेकिन विपक्ष के लिए कुछ भी अच्छा नहीं ह खेल रही है वही राहूल गांदी की भारत जोर यात्रा से ऐसी खबराई है कि देख कर सभहरान है राहूल की यात्रा में जो कांड हुआ है उससे कॉंग्रेस बैक्फुट पर आ गई है और बीजेपी के नेता वीडियो सबुत दिखा कर कॉंग्रेस के युबराज को एक्स उन्होंने हर बार इडि के समन को अवैद और राजनीती से प्रेरित बताया लेकिन इस बार जो खबर आई है उससे के जिर्वाल की नींद जरूर उर गई होगी इस खबर में आगे सब कुछ बताएंगे आपको डीटेल में कि कैसे के जिर्वाल और राहुल की बढ़ गई ह चंडिगर मेर चुनाव की सुनवाई करते वे कहा कि बैलेट पर एक्स्ट्रा निशान थे लेकिन दोस्तों देश का विपक्षतो लगतार मांग कर रहा है कि देश के सभी चुनाव बैलेट पेपर से ही हो आप लोग खुद ही सोचे कि जब मेर चुनाव में बैलेट में धा बना ही रहेगा जैसा अभी चंडिगर चुनाव में देखनी को मिला है वोट कैप्चरिंग और पैलेट वॉक्स हाई च्यक जैसी परिशानी भी आम हो जाएगी अगर यही वोट इवियम से होते तो ना चंडिगर मेर चुनाव में गड़ बड़ी होता प्रक्रिया भी आसा से चुनाव चाहता है वो मांग उनकी एकदम नजायज और गयर जरूरी है से सुप्रिम कोर्ट के फैसले के बाद विपक्ष भी एक तरह से बैक फुट पर है दरसल चंडिगर मेर चुनाव पर मंगलवार को सुप्रिम कोर्ट ने फैसला सुनाया चीप जस्टिस टीवाई चंडरचूर की अध्धक्षता में तीन सदस्य बेंच ने आदेश दिया है कि मेर चुनाव में आमान ने किये गए आठ बैलेट पेपर माने माने जाएंगे जिसके बाद आमादमी पाइटी के कुलदिब कुमार को मेर खुशित कर दिया गया पीठ ने कहा कि याचिका करता को वारा वोट मिले थे आठ मतों को गलत तरीके से अमाने करार दे दिया गया बाद में ये आठ वोट याचिका करता के पक्षमी पाए गये इस तरहें आठ मतों को जोड़ देने पर याचिका करता के 20 वोट हो जाते हैं लिहाजा आप पार्शद और रियाचिककरता कुल्देब कुमार को चंडी गढ़ नगर निगम के महापौर पद पर निर्वाचित गोशित किया जाता है पेटा से नधिकारी अनल मसीय द्वारा बीजेपी प्रत्याशी को बीजेता गोशित करने का फैसला आमान ने है अब आमादमी पार्टी के मुख्या अर्विंद केजरिवाद से लेकर राहूल गांधी तक ने सुप्रिम कोड के इस फैसले पर पीचे पी को ही निशाने पर लिया है लेकिन विपक्षी निता बैलेट पेपर से चुनाव की बकालत करते हैं और इवियम पर सवाल उठाते हैं ऐसे में सुप्रिम कोड के इस फैसले के बाद विपक्ष अब किस मुख से बैलेट पेपर से चुनाव की मांग करेगा क्योंकि बैलेट पेपर को नश्ट करना और बरवाद करना आम बात है पिछले साल हुए पश्विम बंगाल पंचाज चुनाव में सब ने देखा था कि कैसे बैलेट पेपर नश्ट किये जा रहे थे और कैसे लोग बैलेट वाक से लेकर भाग रहे थे कॉंग्रेज ने तो बंगाल पंचाज चुनाव में नकली बैलेट पेपर के इस्तिमाल के आश्ट का जताई थी बंगाल पंचाज चुनाव से पहले अधी रंजन चौधरी ने कहा था कि दो बैलेट पेपर छबबाये जा सकते हैं एक असली और दूसरा नकली मतदान संपन होने के बाद स्ट्रॉंग रूम ले जाते वक्त असली बैलेट पेपर को नकली से बदला जा सकता है लेकिन विपक्ष खुद ही बैलेट पेपर से चुनाव की मांग कर रहा है लेकिन चंडिगर मेर चुनाव मामले पर सुप्रिम कोर्ट के फैसली की बाद विपक्ष को भी ये मानना चाहिए कि एबियम से ही चुनाव करना सही है राहूल गांदी की महबत की दुकान की पोल खुल गई है वाइरल विडियो से राहूल गांदी एक्सपोज हो गए है राहूल गांदी का हाल ऐसा हो गया है जैसे खिसियानी बिल्ली खंबा नोचे राहूल गांदी लगातार कॉंग्रेस के लिए काम कर रहे है लेकिन राहूल और पार्टी की बतकिस्मती ऐसी कि ना राहूल ही देश की राजनीती में लॉंच हो पा रहे हैं और ना ही राजनीतिक डल के रूप में कॉंग्रेस देश की सक्ता में कमबैक कर पा रही है। खोड़ कर जा रहे हैं तो वहीं गडबंदन के साथी भी लगातार कॉंग्रेस को आग दिखा रहे हैं। नाम क्या है आपका अपने मालिक का नाम बताओ क्या नाम है बताओ। और राउल गांधी ने कहा कि मारो मत उए मारो मत उसको नाम बताओ उसका। अरब पती है वो उसको छोड़ो दो यहां बेजो मारो मत उसको। ऐसा लग रहे है जैसे अपनी हार देख राउल गांधी छोटी-छोटी बातों पर भढ़क जा रहे हैं। अब राउल गांदी पत्रकार की भी जाती पूछने लगे हैं, महबत की दुकान खोलने वाले अब हमलावर हो गए हैं, राउल गांदी को अब बहुत गुसा आ रहा है, राउल गांदी ने बॉलिवूट के सुपरस्टार अमिताप बच्चन और एश्वरिया राय को चार बा मेडिया से करते दिख रहे हैं, वो राउल गांदी का सौबावी क्वेवार नहीं रहा है, हाल के दिनों में उनकी वानी में तल्की साफ जलक रही है, वहीं राउल की यात्रा पत्रकार पर हमला को लेकर, यूपी के पुर्व मंत्री और राजे सबासांसर, दिनेश शर्मा ने कहा कि नया यात्रा में भीड नहीं जुटपाने का फ्रेस्टेशन, राउल गांदी पत्रकार पर निकाल रहे हैं, वहीं बिजेपी विदायक सलब मनीत रिपाटी ने वीडियो ट्वीट कर कहा है, कि इस हद तक आप पहुचे ये, सर्मनाक, वहीं बिजेपी यूपी प काम की वावाही हो रही है, पियम मोदी ने दस साल के अपने कारिकाल में इतना काम किया है, जितना शायद पहले कभी नहीं हुआ होगा, पियम मोदी ने बता दिया है कि काम करने की इक्षा सकती हो, तो भारत भी दुनिया के किसी भी देश को अपने सामने जुका सकता है, आ लेकिन अब देश में भी BJP विरोधी कई लोग PM मोदी के काम की वज़ा से मोदी के मुरीद हो गये हैं जो कि विपक्ष के लिए किसी जटके से कम नहीं है। अब देश का आम इंसान कश्मीर के लाल चौक पर घूम भी सकता है और परिवार के साथ बिना डरे काम भी कर सकता है। केंदर शासित प्रदेश की राजनेतिक फिजा बदली नजर आई। के बीच PDP के संस्थापक सदसे और पुर्व डिप्टी सी एम मुझफर बेग भी नजर आए। PDP अध्यक्ष महभुबा मुफ्ती से मतवेदो के चलते PDP से दूर रहने वाले बेग ने इस दोरान कहा कि मैं नरेंदर मोदी से परभावित हूँ और उनकी ही गाइडलाइन को मानता हूँ। मीडिया से बात करते हुए मुझफर बेग ने कहा कि परधान मंतरी मोदी देश के नेता है उनका वीजन बहुत बड़ा है और वो पूरे देश को लेकर साथ चल रहे हैं। मैं पिये मोदी की गाइडलाइन को मानता हूँ। पिये मोदी के मुरीद होते जा रहे हैं। मैं पार्टी के उम्मीदवार कुलदीप कुमार भले ही सुप्रीम कोट के फैसले के बाद चंदीगर के नए मेयर नियुक्त हो गए है। लेकिन सवाल तो ये बनता है कि आकिर कब तक आपके कुलदीप मेयर पत पर अपने नाम का दीपक जला पाएंगे। क्योंकि सुप्रीम कोट के फैसले से पहले ही बिजेपी ने खेला कर दिया था। कैसल मेयर चुनाओ का मामला सुप्रीम कोट पहुचा और सिर्ष अदालत से इस चुनाओ को लेकर फटकार भी लगी। लेकिन अब खेल पलट गया है क्योंकि आपके तीन पारसद बिजेपी में शामिल हो गये हैं। आपके तीन पारसद के बिजेपी में शामिल होने के बाद से इंडिया गडवंदन का समीकरन बिगड़ गया है। चंदिगल मेयर का चुनाओ आप और कॉंग्रेस ने मिलकर लड़ा था। दोनों के पास 20 वोट थे, मतलब बहुमत से 2 ज्यादा, लेकिन आम आदमी पार्टी के तीन पारसदों के बिजेपी में शामिल हो जाने के बाद, आप कॉंग्रेस गडवंदन और बिजेपी के पारसदों की संख्या सत्रे सत्रे हो गई है, वहीं अकाली दल के एक पारसद का भी समर्थन, बिजेपी को हासिल है, इसके अलावा बिजेपी के पास एक अत्रिक्ष वोट चंदिगल की सांसर किरन खेड का भी है, ऐसे में सु अलडीब कुमार को सदन में आविस्वास प्रसताओ से बचना होगा, क्योंकि संख्या बल उनके खिलाफ है, कानूनी जानकारों की माने तो आविस्वास प्रसताओ जीतने के लिए, आम आदमी पार्टी के नए मेर को सदन में पारसदों के बहुमत के साथ साथ, उपस्तित और मद्दान करने वाले के 2TI vote हासिल करने होंगे, यहाँ एक सवाल ये भी है, कि अगर नगर निगम में float test तो होता नहीं, लेकिन हाँ विपक्च अविश्वास प्रस्ताओ जरूर ला सकती है, लेकिन खास बात ये भी है कि अगर विपक्च अविश्वास प्रस्ताओ लाना आ सकता है जब कॉंग्रेस के पारसद वोर्टिंग में हिस्सा ना ले वहीं अगर बिजेपी पांच पारसदों को अपने पाले में ले लेती है तो बिजेपी के पास 24 मत पूरे हो जाएंगे जो कि ओविस्वास प्रस्ताव लाने के लिए चाहिए लेकिन क्या ऐसा हो पाएग प्रस्ताव लाने का मौका मिल सकता है ब्यूरो रिपोर्ट ओमेच नियूज और भी वीडियो देखने के लिए चानल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाएं